Gyan Mantra Home Remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अगर गणेश चतुर्थी के दिन घर में चूहा दिख जाता है तो उसका क्या अर्थ होता है, वह क्या संकेत देता है, शुभ या अशुभ। आप सभी लोग जानते हैं कि कल यानी 31 अगस्त 2022 को गणेश चतुर्थी है और यह उत्सव 10 दिनों का रहता है। तो कुछ लोग 11 दिनों तक भगवान गणेश का उत्सव मनाते हैं, साथ ही घर में भगवान गणेश की स्थापना करते हैं और उनकी पूजा पाठ करते हैं। आप सभी लोग जानते हैं कि गणेश भगवान की सवारी चूहा है। अगर आपको घर में चूहा दिख जाता है तो उसका क्या अर्थ रहेगा, इसके बारे में हम आपको बताते हैं। वैसे तो घर में अगर चूहा दिखता है गणेश उत्सव के दौरान तो वह बहुत शुभ संकेत होता है, लेकिन कुछ लोग चूहा मारने के लिए दौड़ते हैं। इस समय काल में आपको चूहे को मारना नहीं है। साथ ही जिस तरह गणेश जी को बुद्धि का देवता कहा जाता है, वैसे ही चूहे का घर में दिखना परिवार के लोगों की बुद्धि भ्रष्ट होने का संकेत देती है। चूहा अगर गणपति उत्सव के समय दिखाई दे तो इसे नकारात्मक कहा जाता है, अशुभ माना जाता है। लेकिन यही चूहा अगर आपको घर से बाहर दिखता है तो ये संकेत है घर से सारी दरिद्रता के जाने और सुख समृद्धि के आने का। अगर गणेश उत्सव के दौरान सुबह सुबह चूहा दिख जाता है तो यह संकेत होता है कि उस दिन कोई बड़ा काम बिगड़ने वाला है, या फिर आप उस दिन बहुत ही गलत फैसले ले सकते हैं जिससे आपको नुकसान हो सकता है। अगर आपको सफ़ेद चूहा दिखता है तो इसे शुभ माना जाता है। सफ़ेद रंग सकारात्मक होता है। साथ ही सफ़ेद चूहा दिखना खासकर आपके अगर घर में दिखता है तो इसका अर्थ होता है कि सारे संकट दूर होने वाले हैं, जिससे घर में आपके धन से संबंधित कोई भी कमी नहीं होगी। अगर गणेश उत्सव के दौरान मरा हुआ चूहा दिखता है तो वह अशुभ माना जाता है। चूहा गणेश जी की सवारी है। ऐसे में मरा हुआ चूहा अगर आपको गणपति को आपके घर गणेश उत्सव के दौरान घर में दिखता है तो वह अशुभ ही संकेत देता है। और साथ ही हम आपको यह भी बताना चाहते हैं कि अगर पैर पर चूहे का काट, अगर आपके पैर पे चूहा चढ़ गया और वो आपको काट लेता है तो उसे भी अशुभ माना जाता है। ऐसे में आप भगवान श्री गणेश की आराधना कर सकते हैं और उनसे माफ़ी मांग सकते हैं अपनी त्रुटियों की। तो अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और अधिक जानकारी चाहते हैं तो हमारा channel Gyan Mantra home remedy subscribe कीजिए। धन्यवाद।